जय हिंद मेरे भाई, आज हम शेयर करने वाले हैं चार calisthenics skill जो सभी बिगिनर को आनी ही चाहिए। अगर आप ये स्किल सीख जाते हैं तो आप किसी को भी इम्प्रेस कर लोगे सिर्फ मिनटों में। और ऐसा नहीं कि ये सिर्फ calisthenics एथलीट के लिए इंपॉर्टेंट है, ये हर उन एथलीट के लिए इंपॉर्टेंट है जो किसी भी फील्ड से जुड़े हैं। अगर आप ये स्किल सीख जाते हैं ना तो आपकी बॉडी का स्ट्रेंथ, आपका बॉडी बैलेंस, आपका Core strength, सब चीज़ आपका इंप्रूव कर देगा। और ख़ास करके अगर आप ये करने लगते हैं तो आपको बोलेगा कि इसमें कितना ताकत है, वो बंदा बहुत टैलेंटेड, आपको बोलेगा। तो आप ही सोचिए कि अगर कोई ऐसा बोलेगा तो आपको कितना प्राउड फील होगा। तो आज हम आपको कंप्लीट गाइड करेंगे कि आपको किस तरीके से करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला स्किल है हैंड स्टैंड वॉक। ये आपका बहुत ही कॉमन स्किल है जो आप किसी फील्ड में देखे होंगे। कोई फुटबॉल खेल रहा है, क्रिकेट खेल रहा है, तो अचानक से वो क्या करता है, हाथ पे चलने लगता है। ऐसे करने से क्या होता है मालूम है, लोग इसको बताते हैं कि तुम्हारा में कितना टैलेंट है, इस तरीके से ऐसे करके, ठीक है। तो अगर आप ये करने लगते हैं तभी आपका hand stand, hand stand pushup सब चीज़ क्या होगा, आपका अनलॉक होगा। और इसे करने में आपको पता चलेगा कि आप में कितना स्ट्रेंथ है, आपके हाथ में ताकत कितना, आपका कोर, क्योंकि आप अपनी बॉडी को सिर्फ ये पांच फिंगर से और पाम से होल्ड कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा मैटर करता है। और सबसे बड़ी बात है कि मान चलिए यहाँ बैठे लोग हैं, ठीक है, अगर आपको अपना टैलेंट को दिखाना है, बताना है कि हम क्या चीज़ है, तो आप अचानक से उल्टा चलना गया, वो बोलेगा वाह लड़का में कितना टैलेंट है। तो इस तरीके से क्या होगा, आपको मिलेगा सुनने में। तो क्या करना होगा, इसको सीखना होगा। अगर आपको सीखना है इसको किसी दीवार के सहारे आपको इस तरीके से होल्ड होना है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, आपको होल्ड होना है। फिर उसके बाद क्या करना है, अपने पार्टनर के थ्रू पैर से पकड़वा के क्या करना है, आपको चलना है। फिर आप दस दिन पंद्रह दिन के बाद आप हैंड स्टैंड वॉक सीख जाएंगे। तो दूसरी स्किल होने वाली है एल्बो लीवर, जिसको हम लोग मयूरा आसना ही बोलते हैं और भी बहुत कुछ बोलते हैं, ठीक है। तो अगर आप इसको पोस्चर को समझ जाते हैं ना, तो हम कह सकते हैं कि आप सिर्फ एक दिन के प्रैक्टिस में, दो दिन के प्रैक्टिस में आप इसे करने लगोगे। क्योंकि मेरा मानना है कि ये दुनिया का सबसे ईजी स्किल है, बच्चा बच्चा लोग इसे करने लगते हैं। तो क्या करना होगा, आपको समझना होगा। सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, पोस्चर को ऐसे रहते हैं, ठीक है। तो क्या करना, अपने हैंड को उल्टा कर देना है, ठीक है, और एल्बो, ठीक है, एल्बो क्या करेंगे, बेंड करेंगे, देखिए ऐसे बेंड करेंगे और अपने स्टमक के पास, टोर्सो के पास इसको होल्ड करेंगे इस तरीके से, ठीक है। और आपको इस पोजीशन में आपको सीधा हो जाना है बस बैलेंस के साथ, ठीक है, इस तरीके से। अगर आप ये सीख जाते हैं, करने लगते हैं, तो सबसे बड़ा बात क्या है ना, आपका रिस्ट का पावर, आपका फोरम्स का पावर, आपका हाथ का पावर दुगना हो जाएगा। बहुत लोग हमें COMMENT करते हैं, मैसेज करते हैं कि सर हमसे पुलअप नहीं होता, हमसे push-up नहीं होता। तो आपका सबसे बड़ा कारण क्या है, यही कि आपका फिंगर में, आपके रिस्ट में पावर नहीं है। अगर आप इसे करने लगेंगे तो आपका सब चीज़ इंप्रूव हो जाएगा। और साथ में अगर आपका शौक़ है, अगर आपका इच्छा है कि हम मसल अप कब करेंगे, प्लेंच कब करेंगे, प्लेंच push-up कब करेंगे, तो आपकी क्या है, आपका ये बेसिक है। अगर आप ये करेंगे तभी आपका muscle up, planche pushup unlock होगा।
अब जो होने वाली है आपकी तीसरी स्किल, ये बहुत ही अट्रैक्टिव स्किल है। अगर आपको किसी को इम्प्रेस करना है तो अगर आप ये स्किल करने लगते हैं ना बाबा, तो आपको बोलेगा बंदा कितना टैलेंटेड है। इसको बोलते हैं super human push-up, flying push-up, नाम में ही ब्रांड है। तो इसे करने के लिए आपका जो पहला रिक्वायरमेंट है वो है आपका नॉर्मल push-up. अगर आपसे नॉर्मल push-up होता है तो आप इसे ईजिली 10 दिन के प्रैक्टिस में, 20 दिन की प्रैक्टिस में सीख सकते हैं, करने लगते हैं। क्या करते हैं, सबसे पहले नीचे जाते हैं और अप, देख रहे हैं कितना अट्रैक्टिव है, इस तरीके से, इस तरीके से। और अगर आप लगातार 5 बार 6 बार करते हैं तो आप में पता चलेगा कि आप में स्ट्रेंथ कितना है, आप में इंडोरेंस, आपका स्टेमिना, सब चीज़ बता देगा। और ये आम इंसान नहीं कर सकता। इसे करने के लिए चाहिए आपकी प्रैक्टिस, डेडिकेशन और आपका फोकस। और ये आपका तभी पॉसिबल होगा जब आप रेगुलर रहेंगे तब। अब करते हैं आपका चौथा स्किल और आपका one of the best skill है। अगर आप ये स्किल को कर लेते हैं तो आपका स्ट्रेंथ, आपका स्टेमिना, आपका बॉडी का पावर, आपकी बॉडी की स्पीड, सब चीज़ गेन कर देंगे। फ्री स्टाइल push-up. और इसे करने के लिए सिर्फ आपकी प्रैक्टिस चाहिए। और क्या करना होगा, सबसे पहले आपको नॉर्मल push-up से स्टार्ट करना होगा। तो इसे कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले आपका जो ये पोजीशन है, एक बार करेंगे ऐसे, दूसरा बार करेंगे डायमंड, फिर आप करेंगे फिर वाइड, फिर क्लैप, फिर ट्रिपल क्लैप, फिर ये, फिर किकी, फिर सुपर, फिर ये नॉर्मल। ये मतलब क्या करना है, 7 push-up को मिक्स कर देना है, कॉम्बो पैक, छोटा पैकेट बड़ा धमाका। और ये आपका तभी पॉसिबल होगा जब आप इसको अच्छी तरह से देखेंगे तब। अगर आपको चाहिए कि हम फ्री स्टाइल push-up कैसे करेंगे तो इसका वीडियो हम बना देंगे, कब, जब आप COMMENT करेंगे तब। तो दोस्तों यही आपकी 4 skill है। अगर आप ये 4 skill सीख जाते हैं तो आपका यहाँ का लेवल यहाँ चला जाएगा, आपकी सब दरवाजे खुले लगेंगे। बस आपको ये skill को सीखना होगा। और हम ये कह सकते हैं कि सिर्फ आपकी 20 दिन की प्रैक्टिस में, 30 दिन की प्रैक्टिस में आप ये सब करने लगोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, love you, bye दोस्तों।